वाईक्रुची दा खाल्सा वाईक्रुची दी फते बाबा बंदा सिंग वहादर जी स्तारविश तापदी दे एक महान सिख योदासन जिना ने 1710 इस्वी नू, सरहन दे नवाब, वजीर खान नू, चपपडचीरी दे मिदान विच बड़ी बुरी तरा हराके ना सिर्फ छोटे साइब जादया दे शहीरी दा बदला लिता, बलकि पहले सिख राजदी स्थापना करके 200 साला तो चल रिया आ रही मुगल सल्तनत दा सफाया वी किता, शीरिकुरु गोबिन सिंग जीतों, आमरित छक के और उना दा आश्रिवाद लेके बंदा सिंग बहादर जी ने पारत दे एक आरमात करके दिखाई, जिस दे बारे मुगल सल्तनत ने सोच्या वी नहीं होवेगा कहने सन कि बंदा सिंग बहादर जी दी शकल कुछ हद तक गुरु गोबिन सिंग जी दे नाल मिल दी सी बंदा सिंग बहादर जी दा ना सुन्दे ही मुगल मैदान तो पज्जाम दे सन ओ दोर एमे दा सी कि जट गुरु तेग बहादर सहब जी आते गुरु गोबिन सिंग जी दे चार सहब जाद्यान बड़ी करूरता दे नाल शहीर किता गया सी उस वक्त पंजाब विज दहशत्दा महौल हो गया सी ओ वक्त गुरु गोबिन सिंग जी ने हालात नू वेगदे हुए बंदा सिंग बहादर जी नू अपने पांच तीर नगाडा निशान सै अते पांच ब्यारे सिख देखे पंजाब वल तोर दिता पंजाब पहुँचके बंदा सिंग बहादर जी सोनीपत पहुँचे उना ने सारी जगाते वुक्न नमा पेजिया कि आओ मुगला नू खतम करियें ते बहुत सारे योदा उथे इकठे हो गये बंदा सिंग बहादर जी ने पहले सोनीपत विद जीत हासल किती अते हो जगाते जाके हमले किते ते मुगला दा सारा खजाना आप हासल कर लिया उनने बोट सारे मुगलादा सफाया कीता आते उनादे सारे हथ्यार होग तन लैके अपने सारे सिखा विच वन देता 1710 इस्वी विच वजीर खान आते बंदा सिंग बहादर जीदा आमना सामना होया जिस विच वजीर खान अपनी पूरी सल्तनत्दे नाल मार्या गया ए सुन के बंदा सिंग बहादर जीदे को जान वाली सारी सम्मगरी नू रोक दिता गया जिस करके उना नाल बैठी सिक सैना पोखो और प्यास नाल मरन लगी हालात बहुत ही खराब हो गये सल जिस करके सिखा नू पेडा दे पत्ते उतार के खाने पए अखिर विच 7 सितंब 1715 इस्वी नू मुगला ने पूरी तरा कबजा कर लिया अते six सैना समेत बंदा सिंग बहादर जी नू गिरफतार कर लिया उना नू उनती फर्वरी 1716 इस्वी नू दिलनी ले जाया गया हर दिन सिखा नू मार्या जान्दा बंदा सिंग भादर जी नू उना दी पत्नी आते चार साल दे बच्चे नाल कोतम में नार्दे कोल ख्वाजा खत्यार काकी दी दर्गाहा विच लियाया गया उना दे नाल उना दे उन्नी सिंग भी सन उना नू तरम परिवर्तनली मजबूर किता गया पर उना ने उना दी एक गल ना सुनी नो जून 1716 इस्वी विच बंदा सिंग भादर जी आते उना दे पुत्तर अजे सिंग जी नू उना दी पत्नी ते उन्नी सिंगा नू शहीद कर पहला, उना दे चार साल दे पुत्तर नूं उना दी अख्ah दे सामने शहीत करदिता गया, अते पुत्तर दा तड़वता होया दिल उना दे मुझ पाया गया केहा जान्दा है कि बंदासिन बहाद जी दे शरीर दे टुकड़े टुकड़े कर दिते गए उना दे अपड़े नाल अपड़ा परिवार भी कुर्बान कर दिता सानु हमेशा महान योदा दी कुर्बानी याद रखनी चाहिती है डॉक्टर गंडा सिंजी नू ए तस्वीर उन्नी सो तेंती विच पटना विखे मुगल पार्षा अते होर परसिश शाही अधिकारियां दिया फोटवा दे संग्रे विच मिली सी तस्वीर उना दे शहीदी ध्याड़े दी है जदो जून 1716 इस्वी नू बाबा जी नू ख्वाजा कुतुब देन बक्त्यार काकी दे मत्बरे कोल शहीदी ले ले जाया गया सी लाल गरम चिम्टियां नाल उना दे मास नू पानन ले उना दे कपड़े उतार धित्ते गय सन ओहू ओख अते तसीहे कारण इनने कमजोर हो गय सन की उना दे खड़े होन लेई सोटी दी लोड सी बाबा बंदसिंग भादजी दा सिर्वड दित्ता गया सी अते अते उना दे अंगा दे टुकडे टुकडे कर दित्ते गय सन ऐस तरह बाबा जी नू तसीहे दे के शहीर किता गया अगर आप सब नू ऐ उप्राला चंगा लगे ता ऐ चैनल नू सब्प्राइब करो लाइक करो अते शेयर करो ताकि साड़ा ऐ सिखी हित्यास सारे पैन प्रामा तक पोच सके वाइग्रु जीदा खालसा वाइग्रु जीदी फते